नमस्कार, मैं हूं अर्णिमा द्विवेदी। टीवी के भीष्म पितामह और हम सबके चहेते Shaktiman यानी mukesh khanna, ऐसा लग रहा है कि उनको कंट्रोवर्सीज में फंसने की आदत हो गई है, कंट्रोवर्सीज क्रिएट करने की आदत हो गई है, अपना नाम सुर्खियों में बनाए रखने की आदत हो गई है। लेकिन फिलहाल तो जिस तरीके से वो अपना नाम सुर्खियों में बना रहे हैं वो तरीका काफ़ी ज़्यादा गलत मालूम दे रहा है। हाल ही में mukesh khanna का एक बयान आता है जिसको लेकर के पूरे देश में इस समय बहस छिड़ चुकी है, गर्मा-गर्मी का माहौल बन चुका है। जी हाँ, और ये बयान है महिलाओं से संबंधित, ये बयान है mee too से संबंधित। वही mee too जिसके हैशटैग ने कुछ समय पहले पूरे देश में तहलका मचा दिया था, अब उसी हैशटैग के ऊपर mukesh khanna का एक ऐसा विवादित बयान आया है जिसने एक बार फिर से देश की न सिर्फ महिलाओं को बल्कि हर एक देशवासी को भड़का दिया है। जी हाँ, mukesh khanna ने mee too से संबंधित ऐसा विवादित बयान दिया जिससे इस समय तो हर देशवासी आक्रोशित है। mukesh khanna का हाल ही में आया बयान ये कहता है कि mee too की समस्या तब से शुरू हुई जब से महिलाओं ने घर का चूल्हा चौका छोड़कर बाहर निकलना शुरू किया और पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिला करके चलने की इच्छा जाहिर कर दी। तो इनका ये बयान फिलहाल तो सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा विवादित बयान बन चुका है। और यही नहीं, फिल्म इंडस्ट्री, टेलीविज़न इंडस्ट्री और एंटरटेनमेंट के हर सेक्टर से लेकर के आम इंसान तक इस बयान से आक्रोशित नजर आ रहा है। mukesh khanna फिलहाल कंट्रोवर्सीज में फंसते हुए नजर आ रहे हैं। उन्होंने हाल ही में कुछ ऐसे बयान दिए हैं जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सीज क्रिएट करी हैं, लेकिन उनका महिलाओं पर इस तरीके से टिप्पणी करना हर एक देशवासी को नाराज़ कर रहा है। mukesh khanna ने हाल ही में ये विवादित बयान तब दिया जब उनसे एक बातचीत के दौरान ये बात पूछी गई कि महिलाओं का, अ, ये जो mee too के ऊपर होता है उसके ऊपर उनका रिएक्शन क्या है, क्योंकि हाल ही में, अ, जितने भी टेलीविज़न शोज चल रहे हैं, अ, जिस भी तरीके से उनके स्टेटमेंट आ रहे हैं उसके ऊपर वो काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल पर्सन हो चुके हैं इस समय तो टेलीविज़न इंडस्ट्री के, तो उनसे हर एक कंट्रोवर्सी के मुद्दे पर बातचीत होती रहती है और कहीं ना कहीं वो खुद भी सोशल मीडिया पर अपने विचार साझा करते रहते हैं। हाल ही में उन्होंने कपिल शर्मा शो के लिए बेहुदा शो का प्रयोग किया था, इस बेहुदा शब्द का प्रयोग किया। उसके बाद उन्होंने बिग बॉस के लिए अपनी कंट्रोवर्सीज क्रिएट करी जब उन्होंने कहा कि, अ, ऐसा शो है जहां पर औरत और मर्द साथ बैठ करके गॉसिप करते हैं, तो ऐसे शो को मैं अपने तीन महीने नहीं दे सकता। तो इस तरीके के विवादित बयान mukesh khanna की तरफ से आते रहे हैं। लेकिन अब जो ये बयान आया है महिलाओं से संबंधित, इसने काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सीज क्रिएट कर दी हैं।
इसमें लोगों के अंदर नाराज़गी पैदा कर दी है और यहाँ तक कि सोशल मीडिया को पर अब भीष्म पितामह कहे जाने वाले mukesh khanna को ट्रोल तक किया जा रहा है। लोग इसके ऊपर नाराज़गी जता रहे हैं। लोग mukesh khanna को ट्रोल करते हुए ये तक बोल रहे हैं कि आ, कुछ ट्वीट्स में ये तक लिखा गया है कि अगर आपने आ, इनको Shaktiman के रूप में देखा है तो ये वही Shaktiman हैं जो औरतों के ऊपर हो रहे अत्याचार के लिए लड़ते थे और अब इनके मुंह से ऐसी बातें सुन करके तो ऐसा लग रहा है that my childhood has been destroyed. तो इस तरीके के मीम्स बन रहे हैं mukesh khanna के ऊपर, इस तरीके के सोशल मीडिया ट्रेंड वायरल हो रहे हैं mukesh khanna के ऊपर। और फिलहाल तो mukesh khanna काफ़ी ज़्यादा विवादित बयान के चलते, अपने इस विवादित बयान के चलते काफ़ी ज़्यादा मुश्किल में भी नज़र आ रहे हैं, क्योंकि सोशल मीडिया पर इस तरीके के बयान पर रिएक्शंस काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आ रहे हैं।